हेलो दोस्तों, आज फिर नई वीडियो में आ चुके हैं अपन। आज हम करेंगे सरलीकरण। एक सेकंड में आंसर आ जाएंगे ये तीनों के। क्या बात करते हैं, देखिए, आपको विश्वास नहीं है तो देखिए कैसे होते हैं एक सेकंड के अंदर। एक दो तीन चार पाँच, इसका आएगा फाइव अपॉइंट सिक्स, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ एक नौ, नाइन अपॉन इसका आएगा वन, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः बटे सात, देख लीजिए आंसर आ गया कि नहीं आ गया। आप भी कर सकते हैं इस तरीके से ही। जब आप dharmendra sir के पास पढ़ने आए हो तो कोई टेंशन नहीं बात होगी, क्योंकि आपको इतना ही टाइम लगेगा क्वेश्चनों में, एग्जाम में। जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ उसके अनुसार आपने ट्रिक के अनुसार उसी को सॉल्यूशन को किया तो आपका नंबर कोई नहीं काटने वाला, ठीक है। तो इसका फाइव पॉइंट सिक्स आ गया, इसका वन आ गया, इसका सिक्स अपॉइंट सेवन आ गया, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। अब हम इनको देखते हैं कैसे आया है ये आंसर। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा लक्ष्य है कि इस वीडियो को हर एक पर्सन, जितने भी आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, जितने भी कनेक्टिविटी हैं आपके साथ में, सब पे आपको शेयर करना है, ठीक है। क्योंकि आपका बच्चा तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा, इसके साथ में अन्य बच्चे भी पढ़ेंगे आपके साथ में, ठीक है। हमारा लक्ष्य है हर बच्चा पढ़े। तो इस सॉल्यूशन को हमने डायरेक्ट आंसर करना सिखा दिया, ट्रिक के अनुसार है, तो वो आपको समझ में नहीं आया अभी। तो अब मैं इसको सिखाता हूँ कि कैसे काम करता है ये, ठीक है। और विद इन सेकेंड में आप भी करोगे चुटकियों में, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये कैसे आया आंसर। तो सबसे पहले हम इसको इरेज कर लेते हैं क्योंकि कोई दिक्कत नहीं आएगी, और फिर हम चेक करेंगे कि आंसर कितना इजीली कर रहे हैं, कितना आसान करना। देखो सरलीकरण है, ये नंबर दिया हुआ है। सबसे पहले अपन को देखना है इसमें डिफरेंस, ठीक है। जब हम इसका फैक्टर करेंगे, फैक्टर तो जानते ही होंगे सब लोग, ठीक है। फैक्टर करना मैंने इससे पहले वीडियो में बताया गया है कुछ, तो उसको चेक कर लीजिए, नहीं आता तो। जैसे टू का फैक्टर किया मैंने वन से तो टू ही आएगा, टू का फैक्टर किया थ्री से तो सिक्स आएगा, फोर का फैक्टर किया थ्री से तो ट्वेल्व आएगा, ठीक है। और फाइव इंटू फोर किया तो ट्वेंटी, और पाँच छः तीस, फाइव इंटू सिक्स किया थर्टी, ठीक है। तो इस तरीके से फैक्टर कर लिया। अब इसका जो भी डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पे ही बना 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 रहा है। इसको माइनस कीजिए तो वन आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है। कोई टेंशन नहीं, कोई अलग चेंज नहीं करना। इनका सेम डिफरेंस है तो हमें कोई टेंशन नहीं है, आंसर एक सेकंड के अंदर ही आएगा। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है n upon n plus one, ठीक है। अब हमें कुछ नहीं करना यहाँ पे, सिर्फ अपन को वैल्यू चेक करना है कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, तो फाइव हमारी वैल्यू हो गई, ठीक है, फाइव हमारी वैल्यू हो गई और नीचे भी हमारी फाइव है और प्लस वन कर दिया, तो आंसर हमारा कितना आया फाइव अपॉन सिक्स। इस तरीके से आंसर हमारा फाइव अपॉन सिक्स आ गया, ठीक है। क्लियर हुआ क्या नहीं, समझ में आ गया होगा, बिल्कुल सही तरीके से समझाया है मैंने, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि इतनी ईजिली ट्रिक से मैं कार्य कर रहा हूँ, आपको बिल्कुल समझ में आ भी गया होगा, ठीक है। इसको यहाँ करके दिखा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे इसका जो भी फॉर्मूला होता है n plus n plus one, इसको ईजिली ट्रिक क्या है, सबसे पहले इसको नंबर को गिन लेना है, नंबर को ऊपर इतना ही रखना और नंबर को नीचे एक और जोड़ देना है, आंसर खटक निकल के आता है। एक दो तीन चार पाँच, पाँच है तो हमने क्या लिखा फाइव, और नीचे कितना आ जाएगा पाँच से एक संख्या और बढ़ा दिए छः, आंसर आ गया। कैसे, फाइव प्लस, अब करिए फाइव फाइव प्लस वन, तो इक्वल टू कितना आएगा फाइव अपॉन सिक्स, तो आंसर आ गया। इस तरीके से ये सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेम, बस आपका फैक्टर कौन सा बढ़ गया है, ये वाला बढ़ गया है, ये तो सेम ही है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे भी ट्वेल्व है, यहाँ पे भी ट्वेंटी है, यहाँ पे भी थर्टी है, ये आपका बढ़ गया। तो यहाँ पे अपन फैक्टर करेंगे सात छंग बयालीस, तो ये भी फैक्टर सेम हो रहा है। यहाँ पे देख लीजिए सबके फैक्टर कैसे हो रहे हैं। जैसे मैंने इसका किया two into one factor, difference भी आपका सेम आ रहा है वन, टू इंटू थ्री इसका भी सेम डिफरेंस आ रहा है, फोर इंटू थ्री इसका भी डिफरेंस सेम आ रहा है, फोर इंटू फाइव इसका भी सेम आ रहा है, और फाइव इंटू सिक्स, सबकी डिफरेंस आप देखना वन आ रहा है, सबकी डिफरेंस वन आ रहा है। तो यहाँ पे सबकी जो डिफरेंस आ रहा है वो सेम आ रहा है। तो सेम आने पर हमारी कंडीशन क्या थी, n plus n plus one, तो एन प्लस वन कितना होता है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सिक्स मैंने रखा ऊपर और सिक्स प्लस वन, तो हमारा आंसर कितना आ गया यहाँ पे सिक्स को यहाँ रखेंगे और नीचे कितना? सेवन। तो ये हमारा आंसर आ गया। तो इस तरीके से मैंने आपको फ़र्स्ट बता दिया, थर्ड बता दिया। अब सेकंड में थोड़ा सा चेंजेस है। सेकंड में यहाँ पे देख रहे होंगे तो यहाँ पे कुछ अलग आ रहा है, यहाँ पे अलग है, ये अलग है, ये अलग है, अलग है, बिल्कुल, क्योंकि इसके जो फैक्टर बनाएँगे वो थोड़े अलग तरीके से होगा और यहाँ से ये पूरा अलग तरीके से होगा। तो हम ऐसा कर लेते हैं, ये वाली वैल्यू को छोड़ करके इधर वाली वैल्यू तो हमारी सेम चलती है, कंडीशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो बिल्कुल अलग चल रही है। तो ये आंसर तो सही आ गया, इसको इरेज कर देते हैं, फिर इसको हम समझते हैं कि इसका आंसर वन कैसे आया। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने ये वन है, ये भी यहाँ यहाँ तक अपन ने कर लिया था, सात आठ छप्पन, ये फैक्टर हो गया। ठीक है, आठ नौ में बहत्तर, ये भी फैक्टर हो गया। ठीक है, इसके भी फैक्टर कर लीजिए, two into one, two into three, four into three, four into five, five into six और सात छः बयालीस, सेवन इंटू सिक्स, ये हो रहा है। तो सबकी डिफरेंस देखना चाह रहे हैं तो सबकी सेम आ रहा है, तो डिफरेंस सेम आ रहा है तो हमें कुछ नहीं करना है, ये डिफरेंस को हटा देते हैं। फिर देखिए सॉल्यूशन एक सेकंड के अंदर हो जाएगा। बस आपको ये पहले चेक करना है। ठीक है, यहाँ पे कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है तो एट अपॉन नाइन हमारा आंसर आ गया। ये क्या आया है अभी, ये सिर्फ इस वाले वैल्यू को आया है, पूरी इस वाले वैल्यू को आया है, बट इसमें कितना है वन पॉइंट नाइन और भी है ऐड, तो अभी इसका पूरा आंसर नहीं आया, अभी इस वाली वैल्यू को आया है। वो भी किस तरीके से, यहाँ पे एट संख्या थी तो एन एन प्लस वन के अकॉर्डिंग, तो एन पर रखा एट, नीचे एट प्लस वन हो गया नाइन। अब हमने यहाँ पे जो लिखा है उसको सेम लिख लेते हैं वन अपॉन नाइन, और यहाँ पे हमने प्लस वाला साइन है तो प्लस वाला ले लिया। अब यहाँ पे दोनों कंडीशन सेम है तो हम एक कंडीशन निकाल लेते हैं। अब इसका इसमें डिवाइड देंगे तो वन ही बचेगा, इसका इसमें देंगे तो भी वन आपका बचेगा, एट की एट आ जाएगी आपकी वैल्यू। ठीक है, फिर इक्वल टू करेंगे तो यहाँ पे कितना जुड़ रहा है नाइन, और यहाँ पे भी नाइन, तो ये सेम कट जाएगा, तो आंसर कितना बचेगा वन। ठीक है, यही अपना आंसर बनाया था, समझ में आ गया होगा बिल्कुल। इस तरीके से आपके सरलीकरण बहुत ही सिंपल तरीके से ट्रिक्स है, क्योंकि आप इसको डिवाइड करेंगे फिर डिवाइड करेंगे डिवाइड करेंगे, जो संख्या आएगी उसको ऐड करेंगे तो आपको कम से कम तीन घंटे लगाएगा एक सवाल। इसको आपका डिवाइड करते समय आपको तीन घंटे लग जाएँगे, और वो भी संख्या कैसी आएगी आपकी दशमलव में, आप उसको कर नहीं पाएँगे। ठीक है, तो ये सरलीकरण आपकी इस तरीके से ही होगा।
क्योंकि इसमें आपको एन अपॉन में एन प्लस वन आपको खोजना है बस, और कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको सेम वैल्यू फाइंड करना है, और सेम वैल्यू यहाँ पर नहीं मिल रही है तो ऐसे बना करके उसको अलग निकालिए, अलग निकाल करके उसको ऐड करिए, देन आंसर आ जाएगा। तो आज की वीडियो में मज़ा आ गया, तो इस बात पे एक लाइक बनता है, शेयर बनता है, और इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो उससे प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए और इस वीडियो को सब जगह फैला दीजिए जल्दी से जल्दी। जय हिंद, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Thank you very much.